हलो फ्रेंड्स, जोथिश और हमें आपका पहले तो बहुत-बहुत स्वागत है, मेरा नाम है सीरत शर्मा और मेरे साथ है आज रोहिट जी, आज हम चर्चा करेंगे राश्यों के बारे में, तो आज मैं चाती हुगी रोहिट जी हमें बताए कि राश्यां होती क्या है, बिल् करहां वहारे जीवन को रीविट स्वाफित करते हैं। आप भी यह साथ अस्थ हलए हैं। P प्रभाभित हमें कई रिंजात्व में हम प्रभाभित करते हैं। जी усके बाद हम ने यह जाना कि हमारे सौण मंदल में बहुक्र जैसे चंद्रमा एक उस ग्रह है तो उसको भी हमने एक शामिल किया श्कॉलोजी में बैसिकली हम नौह ग्रह की बात करेंगे उसमें से साथ हमने देखा कि वह हैं जो सूर्या और चंद्रमंगल शुक्कर गुद्ध ब्रस्पति और उसके बाद हमने देखा कि दो छाया आज हम बात करेंगे राशियों पर हमने समझ लिया है और हमें समझना अब राशियों के बारे में समझना बहुत ही जरूरी है तो क्या आपको कुछ अंदाला है कि राशियां क्या होती है हम अकबार में अपनी राशिय देखा होगा कि रूद राशियों पढ़ते हैं पर हमने कभी हमें यह समझ में नहीं आया कि यह एक्शली है क्या चीज़ है कि जैसे किसी का नाम अगर एस पे है जा तो उसकी राशिये होती जा जिस जातेगा जनम इस मंत में हुआ है तो उसक हम एक बिंदू में हम अपने आपको समझ लेते हैं केंद्रिच कर लेते हैं और यह जो सारा आसमान है सारा प्रमंड है सकाई है वो हमारे इरदिगर्द घूमती है अब आप जानते हैं कि जो ग्रह है वो गूमते ही रहते जैसे समय चलता रहता है समय ने चलना ही चलना है र कि सूरज नहीं चलता है और यह सारा Milky Way भून्हीं घूम रहता है और यह हमारा नजदीक जो ग्लक्सी है उसको इंडिया डो मीडिया विटे है और अने वाले मिलियन बिलियन साल में को ऩो टकराएंगी वह रहा है वह वह ए अक्ष़ब डीक तो है पिन के अपनी इतकति के साथ पीज जो कि स्पीड है और ट्रैक बात करेंगे राशियों के यहां पर हो रही है यहां निएao कि आपको एक याद हो जाए आप गड़ी की फिकर जो वाल क्लोक होता उसके फिकर अपने दिमाग में लगाएंगे तो आप उसको सर्कल की तरह देखेंगे अब जो गड़ी है वो सर्कल उसको मालें 360 डिगरी तो आप देखेंगे उसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बिल्कुल बारा नंबर होते हैं उसके तो यह पात समझने वाली है यह हम अपने दूसरे एपसिज़ोड में करेंगे बारा क्या महतवता वह दस भी बना सकते थे खीक है कि नहीं बारा ही क्यों बारा ही मास क्यों सा सकते हैं अब देखें यह जो यह जो गोल वॉल्क लोग है उसको हम यह मानने कि अकाश भी ऐसे गोल है और 360 डिग्री जैसे मैंने बात की अब उसको अगर हम 12 पर डिवाइड कर दें तो हमारे पास 30 डिग्री आती है तो जो एक राशी को मिला है स्थान या जगा मिली है जै एक राशी के पास 30 डिग्री का अपना निर्धारित जो है चैनल यह उसको बोले की जगा यह उसकी लिमिट जो होती है वो 30 डिग्री या एक वो आजाती है अब इसको हमें जरूरत क्या पड़ी और यह क्यों हमें करना पड़ा तेखें अब घड़ी का अगर टाइम है ऐसे हम खानके ना लगाएंको को समझ लहें बगरह कोdar है तो आपको किसी ने पूछा कि क्या वक्त हुआ है विक्त लुगाँ को आप देखेंगे कि 2 बजे कर 10 मिनिट हुए है शेबजे हैं और उसके बाद आप एक और चीज़ नोट करे कि उस समय को भी हमने एक डिवाइड कर दिया है कैसे डिवाइड कर दिया सुबह का समय शाम का समय रात का समय दोपहर का समय तो इसी तरह से जो हमने पूरी अपनी स्काई है जो पूरा अपना आसमान है ब्रहमंड है उसको वारा राशियों में हमने डिवाइड कर दिया हमने हर राशी क सब्सक्राइब करते हैं तो उसी तरह से हम देख लें कि अब गूमते रहें उजी राशियों में तो हम ने क्या किया हम इसली उन्हें जान पाते हैं कि यह ग्राह इस राशी में हैं तो उनके उनका फल जो होता है राशी के कहीं बार होता है यह डीप टॉपिक है आगे लेकर जाएंगे हमें इस चेप्टर में यहीं समयना है कि राशियां क्या होती है तो आप समझ गए अभी तक की बारा राशियां होती है वह जो अपना आस्मान है उसको बारा हिस्सों में ह हर दोस्तों हम बात कर रहे हैं कि जो हमारा स्काई है वह हमने क्या कि पूरा आस्मा जो 360 टिग्री है उसको बारा हिस्सों में हमने बाड़ दिया और जो बारा हिस्से हैं उनको हमने 30-30 डिग्री का हर एक हिसा जो हमारा बन गिया तो अब बात करें कि हमने बताया कि उन राशियों के हमने नाम रखे 12 राशियां है 12 नामें आपके हाथ में एक पेज तमाया है कि आप अपने हमारे दर्शकों को अपनी तरफ से वह नाम पढ़ कर बताए अगर कुछ मिस्टेक होगी आप पहली बार राशियों को पढ़ रही है आपको याद रहेगा और अपने दर्शकों से भी विंति करता हूं कि वह एक पेज ले ले और उसको हमारे साथ साथ उस राशियों को लिखते रहे 12 राशियां है याद हो जाएंगी कोई मुश्किल बात नहीं है हम उनके इंग्लिश नेम बताएंगे और उसके बाद में हम उनके संस्कृतियां इंडियन नेम जा वेदिक जो नेम हैं उनके वह बताएंगे तो बारा राशियां सबसे पहले पहले नंबर की राशी है आप 1234567891011 लिख ले पेज ले ले आप और आपको मैंने पेज पकड और अपने यहाँ पर लिखिये रिस है से आइस पहली राशी पहली रेस है और शाट.. बिलकुल निलुक्व में सली शुल्य संस्कृत में वेदिक में चोलाशी मानते हैं से पहली जो हो ए रिस है तोरस फिस्ति वहा जो है तॉर souvent है यां शेयां घिसकों ब्लाभे ब atención की ए स् पर लिखा भी है मैंने देखें तो चेकर रहें हैं तो नेक्स राशी है लिब्रा बिल्कुल सही है तो इसे तुला राशी बोलते हैं, तो स्कॉर्पियो को हम बोलते हैं, स्कॉर्पियो को हम बोलते हैं, स्कॉर्पियो को हिंदी में क्या बोलते हैं, देखें महाँ पर क्या लिखा हुआ है, व्रिष्चिक राशी, व्रिष्चिक राशी, व्रिष्चिक राशी, व्रिष्चिक एक्वेरियस को क्या बोलते हैं बहुत बढ़ियां इसके एसा ही हम चाहते हैं कि हमारे दर्शक ऐसा ही सीख लाई तो यह 12 राशिक हमें आज सरफ नाम बताएं हम नेक्स एपिसोड में आपको बताएंगे कि इनके स्वामी कौन है और इनके सिंबल्स क्या है रहाँ पहले हम यह करें कि अपने दर्शकों को सिर्फ उनके सिंबल्स बताएं आपने देखा होगा अकबारों में मैगजिनों में जब राशी लिखी होती है तो सिंबल्स एक बड़ी अच्छी चीज है हर चीज जो है तरीके से किये जाता है और उनका ताल मेल उस सिंबल के साथ 99 क्या 110 परसेंट होता है वो भी हम आगे आपको बताएंगे कि क्यूं होता है क्या कारण है कि वो सिंबल उनके लिए चूज किये गए हैं और देखते रही है हमारा ये चैनल एक मैं आपको थोड़ा सा पूछ लिए इस लोग कि इस पर नंबर को कुछ मानते हैं तो इनके जो जैसे राशियां तो सेम रहेंगी उनकी जो नंबरिंग की हुई है और वो जैसे अब गड़ी की नंबरिंग के सीक्वेंशल है जो के बाद तीन ही आएगा दो के बाद चार नहीं आ सकता तो वैसे ही इसी वज़ा से इन राशियों की नंबरिंग कर दी गई तो नंबरिंग कहीं बार रोमन नंबर्स में की जाती है कहीं बार मैथ्यवेटिकल नॉर्मल जैनल नंबर्स में की जाती है तो नंबरिंग भी एक कहीं बार क्या होता है कि होरस्कोप छोटा होता है अब उस पर सारी राशी लिख करके देख बहुत अच्छी बात कहीं इसके लिए आपको हमारे दर्शकों को एक और चीज पता चल गई यह देखिए सी बात है कि जैसे दो के बाद तीन ही आता है वैसे मेश राशी के बाद दूसरी राशी जो है कौन सी थी आपका टेस्ट ले रहा है क्या बात है क्या बात ह अधे नंबर वाली राशी है इसको कैंसर बोदा तो यह है कि आसान करना भी होता है समझना ही होता है और हमारे दर्शक जो है वो इसको जल्दी समझ पाएंगे और जल्दी से इनको जाद की जिए उसके बाद आगे इसको बढ़ाएंगे और यह एपिसोड में राशियों के अगर हमारे दर्शक इस चीज़ को एक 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 एंटर्टेन्मेंट के जरीए खुशी-खुशी सीखेंगे और हमें यह नहीं कि हमने कोई चोले पहन कर गले में माला डाल कर किसको लूटने आए हैं बहरूपिये हैं हमारा जो रूप है हम वैसा रखते हैं जो जैसा हम रहते दिल में रखी हुई है और यही भावना के साथ हम आपको बता रहे हैं और ऐसी परकार हम आगे बढ़ते जाएंगे सब तक के लिए दन्यवाद आप दर्शकों से कुछ कहना जाएं तो हमारा हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको कुछ भी कोई भी एक भी ग्यान की बात अच्छी लगती है देखें बात यह होता है आपको आज एक बात बताओं जाते जाते एक ग्यान की बात बताता हूं आपको कि ग्यान एक पानी की तरह होता है अगर इ खराब हो जाता है तो आपको आपसे जही गुजारिश है ग्यान की बातों को बहने दें आपको अगर वीडियो अच्छा लगे आपको बाते अच्छी लगे उनको शेयर करें हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना बुलें हमारे चैनल का नाम सब्सक्राइब करें ताकि प्यारे वीडियो जो मज़ेदार वीडियो और ग्यान के वीडियो आपके सब पास पहुंच सके और ऐसे ही ग्यान की बात हम अपनी संस्कृप्ति के साथ जुड़े रहें यह भी हमारा मोटिव है और ऐसा ही चलता रहें तब तक के लिए धन्यवा झाल